Welcome back दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल khawankhandi पर। 2023 की सर्दियाँ लगभग शुरू होने वाली है, तो अगर सर्दियों में हल्दी की सब्ज़ी नहीं बने तो राजस्थान की तो सर्दियाँ ही अधूरी रह जाती है। तो इसी के साथ आज हम बनाएंगे हल्दी की सब्ज़ी। इसके लिए मैंने सब्जियाँ धो करके काट ली है और इसके साथ ही हल्दी को छील करके रख दिया है। इसे छिला है और उसके बाद ये जो छलनी है इसमें इसे हम किसेंगे यानी कद्दूकस करेंगे। प्याज भी लिया है मैंने इसमें। एक कढ़ाई को गर्म करके उसमें डालेंगे घी और जो हल्दी हमने कद्दूकस की हुई थी उसको अपन फ्राई करेंगे। हल्दी को तीन से चार मिनट फ्राई करना है एकदम अच्छे से। जब ये घी को एब्जॉर्ब कर ले, सोख ले पूरा, तब हमें इसे बाहर निकाल देना है। और उसके बाद वापस कढ़ाई में घी लेंगे छमके के लिए। <clears throat> कढ़ाई में घी डालने के बाद इसे करेंगे गरम और जब ये तेज़ आंच में तेज़ उबल जाए तब हम इसमें डालेंगे जीरा, उसके बाद लहसुन और बाकी की बची हुई जो सब्जियां हमने काट रखी है वो। तो लहसुन के बाद बारी आएगी हमारी हरी मिर्ची की, जो हमने पहले से काट के रखी है सारी सब्जियों के साथ। <clears throat> एक एक दो दो मिनट इन दोनों को फ्राई करेंगे और ऐसे पकाते हुए वन बाय वन सारी की सारी सब्जियां जो हमने काट के रखी है वो सारी पका देंगे इसमें। दो मिनट तक हरी मिर्ची को भी पकाया हमने। उसके बाद इसमें मटर करेंगे ऐड और हाँ प्याज भी अपन लेते हैं थोड़े से, और बाकी के प्याज हैं जो मैंने बाकी रखे हैं वो अपन थोड़ा बाद में डालेंगे। तो अब मटर लिए मैंने। बारी आती है मसालों की, तो मसालों में एक चम्मच नमक, एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, आधा चम्मच हल्दी और एक चम्मच मैंने धनिया लिया। फिर मुझे याद आया कि शायद ये कम होंगे क्योंकि हल्दी में जो है तीखे मसाले होते हैं, तो फिर मैंने सेम क्वांटिटी में सारी चीज़ें नमक, मिर्ची, हल्दी और धनिया वापस ले लिया है। और इसके बाद जो नॉर्मल मसाला होता है सब्जी का हम बनाते हैं पानी में, लेकिन क्योंकि ये हल्दी है तो इसमें पड़ेगा दही। पानी में नहीं मिक्स करके हम इसमें दही में मिक्स, इसे दही में मिक्स करेंगे और इसे कढ़ाई में डाल के अच्छे से पका लेंगे। दो पाँच मिनट पकाने के बाद हम इसमें डालेंगे गरम मसाला, क्योंकि मेरे को लेट ही याद आया था। अच्छा सा पक रहा है, देखिए मतलब कितनी खतरनाक तरी बन रही है। इसके बाद हमने जो पहले से फ्राई करके रखी हुई थी हल्दी वो मिक्स कर लिया हमने। थोड़ा सा पानी डालेंगे, फिर बाकी की बची हुई सब्जियां तो प्याज और बाकी के टमाटर जो हैं वो मैंने डाल दिए। अब इसे एक से दो मिनट तक पकाएंगे तो हमारी हल्दी की सब्ज़ी जो है एकदम टेस्टी सी तैयार है। फिर हम इसमें ड्राई फ्रूट्स भी डाल सकते हैं, काजू, बादाम, कुछ भी अपनी चॉइस के अनुसार। मेरे पास पिस्ता थे तो मैंने वही डाले हैं। अब हल्दी की सब्ज़ी को हम लोग या तो सोगरे के साथ खाते हैं, नहीं तो टुक्कड़ के साथ। तो सोगरा तो बनाया नहीं मैंने, मैंने बनाया टुक्कड़।
टुक्कड़ जब तक बन रहा है तब तक मैं आपको बता देती हूँ कि अनाउंसमेंट क्या है। वैसे तो हल्दी बनाने की कोई ख़ास वजह होती नहीं है, लेकिन फिर भी मैंने खुशी से बनाई है क्योंकि अपने इंस्टाग्राम आईडी पे हो गए हैं पैंतीस सौ फॉलोअर्स पूरे के पूरे कंप्लीट। और इसके साथ ही मैंने हंड्रेड डेज़ ऑफ़ थाली सीरीज़ जो यूट्यूब पे स्टार्ट करी थी वो हो गई है कंप्लीट। तो नेक्स्ट जो है, नेक्स्ट अपने पास जो भी व्लॉग आएगा, जो भी सीरीज आएगी, वो आएगी 365 डेज़ की, यानी कि 365 डेज़ 365 व्लॉग्स, डेली का एक व्लॉग आएगा। और उसमें क्या होगा ये जानने के लिए बने रहिए हमारे चैनल khawankhandi पर। तो बहुत ही जल्द इस चीज़ का हो जाएगा खुलासा, तब तक स्टे ट्यून। टुक्कड़ को धीमी आंच पर पेशेंस के साथ सेकने के बाद बारी आती है थाली डेकोरेशन की। तो वही फूड ब्लॉगर वाली बिजी लाइफ you know, आप सबको तो पता ही है। तो मैंने सलाद बनाया है खीरा और प्याज का, और उसके ऊपर डाला है नमक मैंने सेंधा वाला, टेस्ट मतलब लाजवाब आता है। उसके ऊपर थोड़ा सा नींबू भी डालेंगे बाद में, लेकिन अभी के लिए यही है। और उसके बाद थाली के बीचों बीच में रखेंगे टुक्कड़, क्योंकि हल्दी को थाली में डालते नहीं है। एक तो थाली भी ख़राब हो जाती है, ऊपर से स्वाद भी नहीं आता, क्योंकि अपन ने ऐसे ही खाई है ना बचपन से गाइस। तो ये टक्कर रखा मैंने बीच में, और अब हमारी गर्मा गर्म हल्दी एकदम मतलब देखते से ऐसा नहीं लगता कि खा ही ले बस। ये हमारी हल्दी के साथ थाली हो गई तैयार। वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो like, comment, share and subscribe करना ना भूलें हमारे टेन हमारे यूट्यूब चैनल khawankhandi को। बाकी आप बताएं कमेंट करके ये ज़रूर कि आपको haldikisabji पसंद है या नहीं। वैसे मेरे को भी कोई ख़ास पसंद तो है नहीं, पर ठीक है, ऐसा भी नहीं है। और अगर राजस्थानी होके तुमने haldikisabji को शुरू से एंड तक इस हालत में नहीं खाया ना चूर करके, तो क्या खाक haldikisabji खाई। इसमें जो स्वाद है ना अनबीटेबल, इसे कोई, इसका कोई तोड़ ही नहीं है, कोई ऑप्शन ही नहीं है। ये ऐसे चूर के ही स्वाद आता है। और फिर लास्ट में मेरे को इसमें थोड़ा सा दही लेना होता है, क्योंकि तभी रंगत होती है, तभी ऐसा लगता है कि हाँ आज कुछ अच्छा खाया। ठीक है गाइस, तो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। Tata, bye bye, take care.